डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं, पढ़ना स्टार्ट करते हैं Class 10th के Science सब्जेक्ट को। Class 10th के Science सब्जेक्ट को, जैसे कि आपको पता है हम लोग अभी जो पढ़ रहे हैं प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन के चैप्टर को पढ़ रहे हैं, जो एनसीईआरटी के बुक पे आधारित है। ठीक है, अगर आपके पास एनसीईआरटी की किताबें हैं तो आप बिल्कुल इन एनसीईआरटी की किताब को पढ़ते रहिए, इनकी सहारा लीजिए आप, क्योंकि हम जो पढ़ाते हैं वो एनसीईआरटी का ही मूल बातें रहती है, एनसीईआरटी के से ली गई बातें रहती है। चलिए, तो हम लोग जो पढ़ रहे थे पिछले दिन उत्तल लेंस के बारे में पढ़े कि उत्तल लेंस में प्रतिबिंब कहाँ बनता है, उत्तल लेंस में जो प्रतिबिंब बनता है उसका आरेख कैसा होता है, तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस किए हुए हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग आते हैं अवतल लेंस, अवतल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब। अब हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो जी हाँ, बिल्कुल आप देख पा रहे होंगे कि अवतल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब, यानी कि उस बार जब हम लोग पढ़ रहे थे, आप अच्छे से पढ़िएगा ना तो आपको पता चलेगा कि दर्पण अलग होता है। अब आपको कोई पूछेगा कि दर्पण और लेंस में क्या अंतर है सर, तो आप यही बोलिएगा कि दर्पण में एक तरफ कलई किया रहता है, जबकि लेंस में दोनों तरफ बिना कलई किया रहता है, दोनों तरफ गोलीय पृष्ठ होता है, वो एक पारदर्शी होता है। ठीक है, वो एक लेंस कहलाता है। जैसा कि हम लोग उत्तल दर्पण में और अवतल दर्पण में दोनों के लिए अलग-अलग आरेख खींचे थे, अलग-अलग प्रतिबिंब बनता है, तो वैसे ही अवतल लेंस में भी प्रतिबिंब अलग बनता है और अवतल लेंस में भी हम लोग आरेख खींचेंगे, डायग्राम बनाएंगे। तो सबसे पहले एक तरफ जो आपको फिगर बनाना है वो बिंब की स्थिति बनाना है। बिंब का मतलब आप तो समझ ही रहे हैं, बिंब की स्थिति यानी कि हम लोग वस्तु को कहाँ रखेंगे। ठीक है, दूसरे तरफ लिखिएगा कि प्रतिबिंब का स्थिति, यानी कि अगर वस्तु को रखेंगे तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो प्रतिबिंब की स्थिति। ठीक है, फिर हम लोग बनाएंगे प्रतिबिंब का साइज, कि प्रतिबिंब का क्या साइज बनेगा। ठीक है, प्रतिबिंब का साइज। फिर अगर बात करें तो प्रकृति, तो इस तरीके से आप फिगर बना लीजिएगा, मतलब फिगर नहीं सॉरी, ये टेबल, ठीक है, ये टेबल इस तरीके से बना लीजिएगा। अब आपको बहुत अच्छा खुशी होगा कि उत्तल लेंस में हम लोगों का छः केस बनता था। कितना केस बनता था? छः। लेकिन अवतल लेंस में मात्र और मात्र दो केस बनता है। नंबर वन कब? जब अनंत पे हो, वस्तु कहाँ हो? अनंत पर। जब वस्तु अनंत पे हो तो आप जी हाँ आप बनाएंगे क्या कि प्रतिबिंब कहाँ बनता है? तो एफ वन पर बनता है। जैसा कि आपको हम दिखा चुके हैं कि अवतल लेंस में भी दो गो एफ वन होता है, दो गो एफ टू होता है, आ, मतलब दो गो एफ वन होता है, दो गो two C one C one C two होता है ना, एक F one F F F two होता है और एक तो सी वन एक तो सी टू होता है। तो उसी तरीके से आपको समझना चाहिए कि इसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है, एफ वन पर। प्रतिबिंब का साइज के बारे में बात कर लेते हैं तो अत्यंत छोटा बनता है, अत्यंत छोटा यानी बिंदु समान, बिंदु के आकार का, बिंदु समान। और इसका जो प्रकृति होता है, हमेशा याद रखिएगा कि चूंकि अवतल में तो दुए गो केसे है, first and second, first and second दो केस है, और हमेशा प्रकृति जो होता है इसका आभासी और सीधा होता है। और आभासी और सीधा का मतलब तो आप समझ ही रहे हैं कि आभासी कब होता है, जब जिधर वस्तु रखते हैं अगर प्रतिबिंब उधर ही बनता है तो हम लोगों को उसको आभासी और सीधा कह देते हैं। तो बिल्कुल आपको समझना चाहिए कि आभासी बनेगा, क्यों? क्योंकि अवतल लेंस में जिधर वस्तु रखते हैं उधर ही प्रतिबिंब बनता है। चलिए दूसरा केस क्या है, तो अनंत तथा, अनंत तथा ओ, ओ मतलब समझ रहे हैं ना, ओ का मतलब होता है प्र के, प्र के मतलब प्रकाशिक केंद्र के बीच। आप समझ पा रहे होंगे कि दूसरा केस क्या होता है, तो जब वस्तु को कहाँ रखा जाता है, तो अनंत तथा ओ के बीच रखते हैं, ओ का मतलब प्रकाशिक केंद्र के बीच रखते हैं, तब कहाँ बनेगा, तो एफ वन तथा ओ के बीच, क्योंकि लेंस में तो ओ होता है, प्रकाशिक केंद्र होता है। जैसे कि दर्पण में ध्रुव होता है पी, उसी तरीके से लेंस में क्या होता है, ओ होता है, ओ मतलब प्रकाशिक केंद्र। अच्छा, इसमें क्या कैसा प्रतिबिंब का साइज होगा, तो साइज इसमें छोटा बनता है, और इसमें भी प्रकृति में बनाएंगे आभासी और सीधा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसमें इसको अच्छे ढंग से टेबल बना लीजिएगा। ये टेबल देख पा रहे होंगे, तो इस टेबल में आपको दो ही केस है और इन दोनों केस का हम लोगों को डायग्राम भी खींचना होगा। हालांकि सबसे पहले तो आपको याद करना जरूरी है इस टेबल को। क्यों जरूरी है आप समझ पा रहे होंगे ना, क्योंकि जब हम लोग इसका आरेख खींचेंगे तो जब इसका आरेख खींचेंगे तो हमें बहुत आसानी होगा उस आरेख को खींचने में। ठीक है, तो आप इन चीज़ों को बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा कि अवतल लेंस में, ध्यान रहे, अवतल लेंस में जब अनंत पर रखते हैं वस्तु को तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है, एफ वन पर। प्रतिबिंब का साइज क्या होगा, तो अत्यंत छोटा होगा, यानी कि बिंदु के आकार का, और इसका प्रकृति कितना होगा, तो आभासी तथा सीधा। फिर आते हैं कि अगर वस्तु को अनंत तथा ओ के बीच अगर रखेंगे, ओ माने प्रकाशिक केंद्र के बीच रखेंगे, तो प्रतिबिंब का स्थिति कहाँ होगा, यानी प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो एफ वन तथा ओ के बीच, और बिल्कुल छोटा बनेगा। ये देखिए अत्यंत छोटा और छोटा में हम कई बार बोल चुके हैं कि अंतर है। अत्यंत छोटा का मतलब बिल्कुल ही छोटा, एकदम छोटा से छोटा, अत्यंत छोटा हुआ, और प्रकृति इसका भी बनेगा आभासी और सीधा। चलिए, तो इन चीज़ों को याद रखने के बाद अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक को सीखते हैं। इस बार पता है क्या सीखेंगे, जो हम लोग यहाँ टेबल बनाए हैं उसका आरेख खींचेंगे कि अवतल लेंस में आरेख कैसा बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे, टॉपिक बनाएंगे अब, अवतल लेंस में बना प्रतिबिंब का आरेख। यानी कि इस बार टॉपिक क्या बना है, अवतल लेंस में जो बना प्रतिबिंब है उसका आरेख। आरेख का मतलब डायग्राम, यानी उसका फिगर, ठीक है। तो सबसे पहले इसका तो दो ही केस है, फर्स्ट एंड सेकंड। तो आप चलिएगा पहला केस को समझिएगा, केस फर्स्ट, ठीक है। केस फर्स्ट पर क्या लिखेंगे, जब वस्तु, या वस्तु को हम लोग बिंब भी बोलते हैं, तो जब वस्तु कहाँ हो, अनंत पर हो, ठीक है। जब वस्तु अगर अनंत पे होगा तो अब हमें जो फिगर बनाना होगा, डायग्राम बनाना होगा, वो कैसे बनेगा, इन चीज़ों पे हम विचार कर रहे हैं अभी। सबसे पहले आप ये समझिए कि कौन सा लेंस है। डियर स्टूडेंट्स, आप देख पा रहे होंगे अवतल लेंस है। तो जब अवतल लेंस है तो आप अवतल लेंस बनाइए, एकदम अच्छे से बनाइएगा, पेंसिल से बनाइएगा आप, ठीक है। तो ये हम बना रहे हैं अवतल लेंस, ठीक है। ये एक अवतल लेंस है। हम लोग जानते हैं कि अवतल लेंस भी बीचों बीच क्रॉस होता है, चाहे कोई सा भी लेंस हो, सबका तो एक मुख्य अक्ष होगा, और इसमें ये जो ओ होता है, इसी ओ को बोलते हैं प्र के। प्र के का मतलब प्रकाशिक केंद्र। आप शॉर्ट नहीं लिखिएगा, आप इसका पूरा नाम लिखिएगा। अगर आप जानते हैं तो इसको छोड़ दीजिएगा, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ पे हम लोग इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मुख्य अक्ष बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, मुख्य अक्ष, ठीक है। अब मुख्य अक्ष का क्या डेफिनेशन है कि जो चूँकि दोनों ओर तो पृष्ठीय होता है और ये अवतल लेंस का फिगर है, और हम लोग जानते हैं कि अवतल लेंस के एक ओर जो होता है सी वन होता है, तो इसके बीच में कहीं एफ वन भी होता है, एफ वन भी होता है, और यहाँ पे एक तरफ एफ टू होता है तो एक तरफ सी टू होता है, होता है ना। चलिए यहाँ तक तो हम लोग समझ जाते हैं। अच्छा, अब क्या बोल रहा है कि जब वस्तु अगर अनंत पे होगी, जब वस्तु कहाँ होगी, अनंत पे, तो जब वस्तु अनंत पे का मतलब क्या है, ये तो मुख्य अक्ष है ना। जब वस्तु अनंत पे का मतलब ये हुआ कि जब वस्तु अनंत से आ रही है, ये सब ये सब जो किरणें हैं वो कहाँ से आ रही है, अनंत से आ रही है, पता नहीं कहाँ से आ रही है। ये जो किरणें हैं वो कोई पूछेगा कि कहाँ से आ रही है भाई, तो इधर तो अनंत है ना, इधर क्या है, अनंत है, तो अनंत से ये किरणें आ रही है, ठीक है। और ये लेंस से जैसे ही क्रॉस आउट हो रही है तो हम लोग जानते हैं ना कि इस लेंस से कैसे क्रॉस आउट होगी, पता है। तो हम लोग जानते हैं कि अवतल लेंस क्या करता है, अवतल लेंस को अपसारी लेंस भी कहा जाता है, पता है ना। तो अवतल लेंस क्या करेगा, तो अवतल लेंस आपको पता है कि इसको किरणों को मोड़ देगा, इधर भेज देगा, इसको भी क्या करेगा, इसको भी इधर भेज देगा, समझ में आ रहा है। इसको कहाँ भेजेगा, तो इसको भी इधर भेज देगा, इसको कहाँ भेजेगा, तो बिल्कुल इसको भी इधर भेज देगा, ठीक है। यानी जा रहा था किरणें अनंत से, मुख्य अक्ष से समानांतर किरणें जब आ रही थी तो जा रही थी, मुड़ गई, अपसारी इसको कहा जाता है इसीलिए। तो अब आप देख पा रहे होंगे इधर जब जा रहा है तो कभी कटेगा, कहीं कहीं नहीं कटेगा, इसलिए डियर स्टूडेंट्स हम लोग इसको पीछे की ओर मिलाते हैं और इस सबको पीछे की ओर मिलाएंगे, देख पा रहे होंगे तो सब कहाँ कट रहा है, इसको हम लोग पीछे की ओर मिलाएंगे, इसको भी हम लोग पीछे की ओर रेखा को मिलाएंगे, तो ऐसा करके कुछ हम लोगों का डेफिनेशन मिलेगा, आरेख मिलेगा। और इसी को हम लोग बोलते हैं कि जब वस्तु जब अनंत से आ रही होती है तो लेंस जब अवतल लेंस रहेगा तो वो कहाँ पे कटेगा, सब एफ वन पर। और एफ वन पे कैसे कटेगा, आभासी ना, क्योंकि एक ही तरफ ना बन रहा है, वस्तु भी इधर ही है और जो प्रतिबिंब बन रहा है एफ वन पे बन रहा है, और कैसा बन रहा है तो देख पा रहे होंगे बिंदु के समान बन रहा है। और ये आभासी हो रहा है, यानी कल्पना किया जा रहा है, क्योंकि मेन जो रेखा है वो तो लेंस के उस पार निकल जाएगी, तो उस पार कहीं नहीं मिलेगी, इसलिए इस रेखा को पीछे की ओर मिलाया गया है। तब पाया गया कि वो कहाँ पर मिलेगी, एफ वन पे मिलेगी। इसलिए ऐसा बोला जाता है कि जब वस्तु अगर अनंत पे हो तो अवतल लेंस में जो प्रतिबिंब बनता है वो कहाँ बनता है, एफ वन पर। और एफ वन पे कैसा बनेगा, तो बिल्कुल बिंदु के समान बनेगा। और दूसरी बात कि जिधर वस्तु है उधर ही प्रतिबिंब बन रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि आभासी होगा, और जब आभासी होगा तो सीधा भी होगा। तो इसमें हम लोग का कौन कौन सा पॉइंट मिलेगा? पहला पॉइंट कि प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, प्रतिबिंब F1 पे बनेगा, F1 पर बनेगा। अत्यंत छोटा बन रहा है तो अत्यंत छोटा बनेगा, लिखिएगा अत्यंत छोटा बनेगा। और कैसा, किधर बनेगा, आभासी की वास्तविक? तो डियर स्टूडेंट्स आप जानते हैं कि वास्तविक कब बनता है, जब लेंस के दूसरे साइड होता है। ये लेंस के तो उसी साइड हो गया, इसीलिए हम इसको बोलेंगे आभासी और सीधा, यानी आभासी बनेगा और सीधा बनेगा। तो इस तरीके से हम लोग पहला चीज़ों को डिस्कस किए। अब देखिए केस नंबर टू क्या है कि इस बार अनंत और ओ के बीच, अनंत तो जान ही रहे हैं, अनंत इधर है अनंत और ओ यहाँ है, इसके बीच में आप कहीं भी रख सकते हैं। देखिए यहाँ पे बीच कहने का मतलब क्या हुआ कि अब की बार हम यहाँ भी वस्तु रख सकते हैं, यहाँ पे भी रख सकते हैं, यहाँ पे भी, अरे कहीं भी आप वस्तु को रख सकते हो, क्योंकि दूसरा केस क्या है, अनंत तथा ओ के बीच। लेकिन हम लोगों को जब प्रतिबिंब बनाना है वो एफ वन तथा ओ के बीच बनाना है। तो देखिए अगर हम लोग उससे प्रतिबिंब अगर टू दी पॉइंट अगर नहीं भी बनेगा तब पर भी हम लोगों को उतना पे कटाना होगा। चलिए देखते हैं, अब हम लोग आते हैं केस टू। तो यहाँ लिखा जाए केस टू। केस टू में कहा तो जब वस्तु कहाँ हो तो अनंत तथा ओ के बीच हो। जब वस्तु कहाँ हो तो अनंत तथा ओ के बीच हो। तो जब वस्तु अनंत और ओ के बीच हो, उसके पहले चूंकि हम लोग अवतल लेंस में चल रहे हैं तो आप अवतल लेंस बनाइए। ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, आप हिसाब से बनाइएगा, ठीक है, आप हिसाब से ऐसे बनाइएगा तब दोनों मुंह जो है इसका बराबर दिखे। थोड़ा सा ढंग से बनाइएगा, है ना। मेरा चूँकि पेन से बना रहे हैं ताकि आपको अच्छा से पहचान आए। मेरे तरफ से प्रॉब्लम है प्यारे स्टूडेंट्स, क्योंकि अगर हम पेंसिल से स्केच करेंगे तो दूसरा के दिख नहीं पाएगा क्लियर, है ना, इसलिए हमको पेन से बनाना पड़ रहा है। अगर आप पेंसिल से बनाइएगा तो ये वाला मुंह थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, इसको मिटा के थोड़ा सा दोनों मुंह अच्छा रहना चाहिए, लगे कि हाँ अवतल लेंस है। तो ये अवतल लेंस हो गया। अब इसके बीच से हम लोगों को एक रेखा गुजारना है, और ये जब जिस रेखा से गुजरता है तो इसके बीच वाले को बोलते हैं ओ, यहाँ तक तो क्लियर है। और यहाँ पे हम लोग सी वन बोलते हैं, यहाँ पे एफ वन बोलते हैं, यहाँ पे लगभग अपने बराबर दूरी पर जितना एफ वन होगा उतना ही एफ टू भी होगा, एफ टू होगा और लगभग यहाँ तक चल ही जाएगा।
सी टू, ठीक है। इस बार क्या बोल रहा है कि अनंत तो इधर है और ओ यहाँ है, तो आप वस्तु को कहीं भी रख दीजिए, आप यहाँ पे भी रख सकते हैं डियर स्टूडेंट्स, आप यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, कहीं पे भी रख लो, ठीक है। मेरा बनुआ चलो यहाँ रख लेते हैं, यहाँ रख लेते हैं, इसका नाम दे देते हैं वस्तु का ए बी। जब आप बोलेंगे कि सर जब अनंत से आ रहा था तो उसका नाम काहे नहीं दिए, तो भाई मेरे जब अनंत से कोई आ, किरण आएगी तो अनंत आपको दिखता है, कभी अनंत आपको दिखेगा ही नहीं, तो उसका नाम कैसे पता चलेगा कि ए बी है कि सी डी है कि एक्स वाई है कि कुछ और है, है ना। लेकिन हम लोगों को तो ये दिख रहा है, इसीलिए हम इसका नाम ए बी रख दिए हैं, ठीक है। जैसा कि जानते हैं अवतल लेंस में अगर समानांतर किरणें अगर जाएगी तो ये कैसे मूव करेगी, तिरछा मुड़ती है, ठीक है। और जब मुड़ती है, जब इसको पीछे की ओर अगर किया जाए तो फोकस से होकर गुजरती है, यानी कि जब समानांतर किरणें जब भी पास करती है वो कहाँ से गुजरती है, फोकस से। लेकिन इधर तो फोकस मिलेगा नहीं, इधर तो कोई कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए इसको पीछे की ओर मिलाया जाता है, तब पाया जाता है कि वो एफ वन से गुजरेगी, ठीक है। और फिर क्या, तो एक किरण यहाँ से निकालना है और वो सीधे प्र, प्रकाशिक केंद्र से होकर निकल जाती है। हम लोग जैसा कि उत्तल लेंस में भी पढ़े कि कोई किरणें अगर प्रकाशिक केंद्र से होकर जाती है तो वो सीधा निकल जाती है, वो मुड़ती उड़ती नहीं है, इसलिए आप यहाँ पे इंच की सहायता से सीधे मिला दीजिएगा तो आप पाइएगा कि यहाँ पे जो कट रहा है, कौन कौन कटा, एगो ई वाला के वजह से कटा जो पीछे की ओर काल्पनिक किए, और इस, इसके वजह से कटा, तो एक बन रहा है A dash B dash image, यही प्रतिबिंब बन रहा है। और ये कहाँ हमेशा बनना चाहिए, तो एफ वन और ओ के बीच। और आप देख पा रहे होंगे कि जिधर वस्तु है उसी साइड बन रहा है, का मतलब क्या है कि ये आभासी बनेगा और प्लस में सीधा भी बनेगा। और वस्तु मेरा देखिए ए बी इतना बड़ा है तो उससे तो छोटा बन रहा है। तो सबसे पहला बात कि इसमें कौन-कौन से पॉइंट लिखेंगे, सबसे पहला पॉइंट कि प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, प्रतिबिंब एफ वन तथा ओ के बीच बनेगा, ठीक है। और फिर दूसरा कि प्रतिबिंब जो बनेगा वो वस्तु से क्या बनेगा, छोटा बनेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे प्रतिबिंब वस्तु से छोटा बनेगा। अब रहा बात कि वास्तविक बनेगा कि आभासी बनेगा, तो आप देख पा रहे होंगे कि जिधर वस्तु है, इधरे ना वस्तु है, तो जिधर वस्तु है उसी साइड बन रहा है कौन चीज, प्रतिबिंब। इसका मतलब ये हुआ कि आभासी बनेगा और सीधा बनेगा। तो कुल मिलाकर अगर ये देखा जाए तो हमको पता चलेगा कि डायग्राम बहुत सिंपल है, लेकिन आपका प्रैक्टिस होना चाहिए इन चीज़ों पर। उत्तल लेंस में आप प्रैक्टिस करो, अवतल लेंस में प्रैक्टिस करो, उत्तल दर्पण में प्रैक्टिस करो, अवतल दर्पण में प्रैक्टिस करो, सबका आपको प्रैक्टिस करना चाहिए, ठीक है। और प्रैक्टिस ही एक ऐसा चीज़ है जो मैन को परफेक्ट बना देता है। इसलिए बोलते हैं ना प्रैक्टिस मैन परफेक्ट, यानी कि प्रैक्टिस ही एक आदमी को अंदर से परफेक्ट बनाता है, एक ठोस बनाता है, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस करते रहें, कोई हार्ड नहीं है चीज़। देखिए कोई भी चीज़ आप पढ़ते हैं ना तो प्लस में आपको तो थोड़ा बहुत याद रखना ही पड़ेगा, दूसरा आप चीज़ों को अच्छा से समझना पड़ेगा, और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट आपको मेहनत करना पड़ेगा, घर पे प्रैक्टिस करना पड़ेगा, वो सबसे अहम है, वो सबसे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। चलिए आइए आगे आते हैं और फिर हम लोग आगे फिर कुछ पढ़ते हैं। तो अब नेक्स्ट जो टॉपिक है वो लेंस के चिन्ह परिपाटी। जैसा कि आप जानते हैं हम लोग दर्पण में चिन्ह परिपाटी पढ़े हैं कि कहाँ पे प्लस लेना है, कहाँ पे माइनस लेना है, है ना, कहाँ से सभी दूरियों को मापते हैं। तो इन चीज़ों के बारे में थोड़ा सा हम आपको याद दिला देना चाहते हैं कि जैसे हम लोग दर्पण के चिन्ह परिपाटी पढ़ रहे थे, वहाँ पे हम लोग पढ़े हुए थे कि दर्पण के चिन्ह परिपाटी में जो भी दूरियाँ लिया जाता है वो ध्रुव से मापा जाता है, पी से मापा जाता है, और ऊपर, ऊपर की जो दूरियाँ होती है वो धनात्मक होती है, नीचे की ओर ऋणात्मक होती है, एक तरफ जिधर वस्तु रखते हैं उधर माइनस होती है। तो अब हम लोग जो पढ़ने वाले हैं दर्पण में नहीं जब बल्कि लेंस के चिन्ह परिपाटी। चिन्ह परिपाटी, परिपाटी का मतलब ये हुआ कि खटिया का पावा पाटी नहीं, चिन्ह कहाँ कहाँ प्लस लेना है, कहाँ कहाँ माइनस लेना है, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट तो ये लिखा, लिखा जाए सबसे पहला बात कि फर्स्ट एरो में दर्पण के चिन्ह परिपाटी वाला ही चिन्ह, दर्पण के चिन्ह परिपाटी वाला ही चिन्ह लेंस के चिन्ह परिपाटी में प्रयोग किया जाता है। हो गया। यानी कि अभी जो हम लोग लिखे हैं, ये लिखे हैं फर्स्ट एरो में कि जो हम लोग दर्पण में चिन्ह परिपाटी पढ़े ना कि कहाँ पे प्लस वहाँ पे माइनस, किधर किधर प्लस, उसी तरीके से हम लोग लेंस वाला में भी फॉलो करते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। हम लोग ये लिखें कि जो हम लोग दर्पण में लेते हैं वही चीज़ हम लोग क्या लेंगे, लेंस में भी लेंगे। लेकिन एक अंतर आता है प्यारे स्टूडेंट्स, एक अंतर आता है। वो अंतर क्या है कि वहाँ पे हम लोग कहाँ पे, तो दर्पण में हम लोग सभी दूरियों को कहाँ मापते थे, कहाँ से मापते थे? ध्रुव से ना, वहाँ ध्रुव होता था। तो आप समझ पा रहे होंगे लेंस में तो ध्रुव नहीं है, यहाँ पे क्या है? प्रकाशिक केंद्र है। इसलिए हम लोग यहाँ पे क्या बोलेंगे कि यहाँ पे लेंस में सभी दूरियों को किससे मापते हैं? प्रकाशिक केंद्र से मापते हैं। तो सेकेंड एरो में देंगे, लिखेंगे लेंस में सभी दूरियाँ, सेकेंड एरो में देकर लेंस में सभी दूरियाँ प्रकाशिक केंद्र, प्रकाशिक केंद्र ब्रैकेट में ओ लिखिएगा क्योंकि ओ ही होता है प्रकाशिक केंद्र, ब्रैकेट में ओ से मापा जाता है, ओ से मापा जाता है, ठीक है। और बाकी सब चीज वही होगा, जैसे मुख्य अक्ष के ऊपर की दूरियाँ प्लस नीचे की दूरियाँ माइनस। मुख्य अक्ष जहाँ प्रकाशिक केंद्र है तो प्रकाशिक केंद्र के बाएँ की तरफ माइनस और दाहिने की तरफ प्लस, तो सभी चीजें वही ली जाती है। हालाँकि लिख लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लिखेंगे। लेंस में, लेंस में मुख्य अक्ष की ऊपर की दूरियाँ, लेंस में मुख्य अक्ष के ऊपर की दूरियाँ धनात्मक, धनात्मक तथा, तथा नीचे की दूरियाँ, नीचे की दूरियाँ ऋणात्मक होती है, मतलब कि माइनस में होती है। फिर लिखिएगा नेक्स्ट एरो, नेक्स्ट एरो देंगे, लिखेंगे लेंस में प्रकाशिक केंद्र के बाईं ओर की दूरियाँ, लेंस में प्रकाशिक केंद्र की बाईं ओर की दूरियाँ ऋणात्मक ली जाती है, जबकि, जबकि यानी कि प्रकाशिक केंद्र ये हुआ ओ, इसके बाईं ओर की दूरियाँ हम लोग लेंगे माइनस में ऋणात्मक, जबकि दाईं ओर की दूरियाँ, दाईं ओर का मतलब हुआ लेंस के दाईं ओर इधर, लेंस के बाईं ओर इधर, मुख्य अक्ष के ऊपर और मुख्य अक्ष के नीचे धनात्मक ली जाती है, दाईं ओर की दूरियाँ धनात्मक ली जाती है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्टूडेंट्स कि हम लोग आज पढ़े हैं अवतल लेंस के बारे में, अवतल लेंस का डायग्राम देखें, लेंस के चिन्ह परिपाटी देखें, और अगले दिन का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हम लोग वहाँ पे पढ़ेंगे लेंस सूत्र। जरा आपको कुछ यहाँ पे बता देते हैं, आप बिल्कुल डाइवर्ट नहीं होइए। जैसे कि आपको याद होगा हम लोग पीछे पढ़े हुए हैं दर्पण सूत्र, ठीक है। हालाँकि अगर आप एनसीईआरटी बुक को देखते हैं तो दर्पण सूत्र का खाली फार्मूला दे दिया one by V plus one by U बराबर वन बाई एफ। एनसीईआरटी बोल दिया कि भाई यही है दर्पण सूत्र, ठीक है। लेकिन हम क्या किए, इस सूत्र को प्रूफ करवाए हैं, ठीक है।
और अगले दिन का क्लास में हम लोग पढ़ेंगे लेंस सूत्र। तो यहाँ पे जो पढ़े हम लोग पिछले दिन वो था दर्पण सूत्र, यानी कि दर्पण के लिए लागू होगा, जैसे उत्तल दर्पण रहे, अवतल दर्पण रहे, तो वहाँ पे हम लोग फार्मूला प्लस यूज करते हैं डियर स्टूडेंट। लेकिन आपको बहुत जानकर आश्चर्य होगा कि लेंस सूत्र होता है one by V minus one by U बराबर वन बाई एफ। जैसा कि आप जानते हैं, अगर कोई पूछ देगा आने वाले टाइम में या चलते रास्ता में पूछ देगा कि दर्पण सूत्र का वैल्यू बताओ, तो आप क्या बताएंगे? One by V plus one by U बराबर वन बाई एफ, जहां भी होता है प्रतिबिंब दूरी, यू का माने वस्तु दूरी, एफ माने फोकस दूरी। सब चीज वही होगा, कुछ बदला नहीं है, लेकिन एक चीज बदल गया, क्या? माइनस। और जब यहाँ माइनस हो गया तो प्यारे स्टूडेंट ये हो गया लेंस सूत्र, ठीक है। तो आप हमेशा याद रखिएगा कि लेंस सूत्र क्या होता है और दर्पण सूत्र क्या है। अगर कोई पूछ दिया कि लेंस सूत्र क्या है तो आप कुछ बताइएगा, तो one by V minus one by U बराबर वन बाई एफ। यानी कि कुल मिलाकर आपको थोड़ा सा तो ध्यान रखना पड़ेगा ना कि लेंस में होता है माइनस और दर्पण में फार्मूला में होता है प्लस, ठीक है। तो अब आप ये जानकर खुश हो रहे होंगे कि तब तो ये बहुत आसान है भाई, लेंस में माइनस लगा देना, दर्पण में प्लस लगा देना। लेकिन कोई चीज़ें देख लेने से और सुन लेने से आसान नहीं होता है। आप उसको चीज़ों को अच्छे से पढ़िएगा तो वही चीज़ें कभी-कभी हार्ड भी हो जाती है। तो अब ये हार्ड बनने वाली है, क्योंकि अगले दिन ना हम लोग ये, ये नहीं पढ़ेंगे कि लेंस सूत्र ये होता है, हम लोग ये पढ़ेंगे कि ये लेंस सूत्र आता कैसे है। सबसे इम्पोर्टेंट तो वो चीज़ होनी चाहिए कि वो आता कैसे है, उसको हम ला कैसे सकते हैं। मान लिया लाइफ में अगर कोई पूछ दिया कि हमको लेंस सूत्र को प्रूफ करके दिखाओ, यानी कि इतना फार्मूला ला कर दिखाओ, तो हम उसको दिखा सकते हैं। ये आपके अंदर टैलेंट होना चाहिए, तभी आप चीज़ों को सीख पा रहे हैं। नहीं तो याद करने और देख लेना तो और सुन लेना ये सबके लिए सिंपल बात है। अगर पढ़ाई इतना सिंपल होता तो कोई भी पढ़ लेता, लेकिन ये बहुत हार्ड वर्क है और आपको इसको जानना चाहिए, दिल से पढ़ना चाहिए। तो अब अगले क्लास में हम लोग क्या करने वाले हैं प्यारे स्टूडेंट्स, पता है ना, ये एक क्लास का क्लास होता है, जितना छोटा दिख रहा है ना उतना छोटा होता नहीं है। ये भी तो छोटा ही था ना, पता है ना, दो तीन बोर्ड भरा हुआ था। ये भी वही चीज़ है, one by V minus one by U बराबर वन बाई एफ। हालांकि हम आपको ये बता रहे थे कि ये है लेंस सूत्र और ये है दर्पण सूत्र। तो अगले क्लास में हम लोग लेंस सूत्र के बारे में पढ़ेंगे। लेंस सूत्र क्या होता है ये तो खैर हम अभी भी बता दिए हैं।
अगले क्लास में ये प्रूफ करके दिखाएंगे। हालांकि एनसीईआरटी बुक पलटिएगा तो यहाँ पे इसका प्रूफ नहीं किया है, खाली बता दिया है कि ये लेंस सूत्र होता है। लेकिन प्यारे स्टूडेंट, आपको जानना चाहिए कि ये पूछता भी है कि आप सिद्ध करो, ठीक है, एक बार पूछा हुआ है तो इसलिए, और क्या प्रॉब्लम है अगर पूछ दिया तो हम लोग जानेंगे तभी ना, इसलिए हम लोग इसको प्रूफ करेंगे लेंस सूत्र को, ठीक है। तो आज के क्लास को यहीं तक, फिर मिलते हैं अगले वीडियोज में। बहुत इंटरेस्टेड वीडियोज रहेगी अगली, जहाँ पे हम लोग सीखेंगे लेंस सूत्र के बारे में। तब तक आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।